हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। मैं आज बात करने जा रहा हूँ NCL रिक्रूटमेंट 2020 बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQ है HEMM operator के लिए। Petrol और Deisel Engine से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, थर्टी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। आपको सबसे पहले आपको हमारे चैनल पर ही ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिल रहा है, ताकि आप जल्दी से जल्दी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दूसरा पार्ट देखने के लिए। चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, निम्न में से क्या प्राप्त किया जाता है कि हीट इंजन में ताप द्वारा गैस को फैलाकर? हमें क्वेश्चन में पूछा गया है कि निम्न में से क्या प्राप्त किया जाता है कि हीट इंजन में ताप द्वारा गैस को फैलाकर प्राप्त किया जाता है। उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, शक्ति। जो हमारा सिलेंडर है, सिलेंडर के अंदर में जो स्पार्क प्लग है, स्पार्क प्लग क्या करता है, स्प्रे करता है। स्प्रे करता है तो जो भी वो हमारा अंदर में फैलाव होता है तो हमारा प्राप्त क्या होता है, उससे शक्ति प्राप्त होता है, मतलब पावर जनरेट होता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट। बहुत इंपॉर्टेंट MCQ है। अब जल्दी से जल्दी नए हैं तो आप हमारे चैनल को पर जुड़ जाएं और वीडियो को सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। दो नंबर क्वेश्चन है, एक्स एक्सटर्नल कंबशन इंजन का प्रकार है। इसमें जो है आपको बताना है कि एक्सटर्नल कंबशन इंजन जो होता है आईसी, वो किसका प्रकार है। इंटरनल कंबशन इंजन जो आईसी होता है वो हमारा जो होता है Deisel Engine होता है। आईसी जो होता है Deisel Engine होता है। और जो एसआई इंजन होता है स्पार्क इग्निशन, वो Petrol Engine होता है। मैं अगर आपने नहीं देखा है, आप हमारे Petrol Engine का वीडियो तो दिए गए डिस्क्रिप्शन में लिंक जरूर चेक करें, वहाँ आप हमने आपको डिटेल में बात किया है एसआई इंजन के बारे में। जो दो नंबर है, एक्सटर्नल कंबशन इंजन का प्रकार नहीं है। उत्तर option number C diesel engine. जो Deisel Engine होता है एक प्रकार का ये इंटरनल कंबशन इंजन नहीं होता है। तीन नंबर क्वेश्चन है, एक्सटर्नल कंबशन इंजन का प्रकार है। अब इसमें पूछिए एक्सटर्नल कंबशन इंजन मतलब आईसी इंजन किस प्रकार का है। उत्तर है option number C diesel engine. अगर आपने Deisel Engine का वीडियो नहीं देखा है तो दिए गए डिस्क्रिप्शन में लिंक जरूर चेक करें, वहाँ वीडियो अवेलेबल है। तीन नंबर क्वेश्चन है, इंटरनल कंबशन इंजन का प्रकार है। उत्तर है Deisel Engine. बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है HEMM operator के लिए और नई न्यू Syllabus बेस्ड ये क्वेश्चन है। इससे डीजल और Petrol Engine से लगभग लगभग आप 20 से 25 मार्क्स के आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि हम आपको तैयारी करवा रहे हैं। आप हमारे चैनल पर जुड़ जाए, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको हमारे चैनल पर ही मिल जाएगी। चार नंबर क्वेश्चन है, इंटरनल कंबशन इंजन में जलने का स्थान कैसा होता है? उत्तर है option number four, option number B, sorry option number B जो होता है बड़ा होता है। जो उसके जलने की जो कैपेसिटी होती है वो बड़ा होता है, क्योंकि उसका जो सक्शन होता है वो नीचे रहता है, उसका जो एरिया रहता है टीडीसी से बीडीसी तक वो बड़ा होता है। बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। पाँच नंबर क्वेश्चन, आईसी कब, आईसी इंजन जो होता है कब स्टार्ट होता है? इंटरनल कंबशन, आईसी का फुल फॉर्म है इंटरनल कंबशन इंजन जब होता है तब क्या होता है, स्टार्ट कैसे होता है? उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, तुरंत। जब हम कंबशन इंजन को स्टार्ट करते हैं तो हमारा तुरंत इंजन स्टार्ट हो जाता है। छः नंबर क्वेश्चन, निम्न में से किस ईंधन का प्रयोग स्पार्क इग्निशन इंजन में किया जाता है? मतलब स्पार्क इग्निशन मतलब आईसी इंजन में कौन सा ईंधन का प्रयोग किया जाता है? उत्तर है ऑप्शन नंबर डी जो है Petrol एवं हवा का मिश्रण। जो आईसी इंजन रहता है उसमें कार्बोरेटर के थ्रू एयर और Petrol का मिश्रण दोनों में इनलेट वाल्व में हम उसको भेजते हैं। अगर आपने हमारे डीजल इंजन का वीडियो नहीं देखा, दिए गए डिस्क्रिप्शन में ज़रूर चेक करें, क्योंकि वहाँ पर एसआई इंजन से डिटेल आपको पढ़ाया गया है। सात नंबर क्वेश्चन है, सिलेंडर में ऊपरी सीमा तथा निचली सीमा को क्या कहते हैं? उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, टीडीसी से बीडीसी, टॉप डेड सेंटर से लेकर बॉटम डेड सेंटर। ये हमारे पास सिलेंडर बना हुआ है जिसमें से ये हमारा पिस्टन है, ये कनेक्टिंग रॉड है और इसमें से ये लगा हुआ है स्पार्क वाल्व। तो ऊपर को हम टीडीसी बोलते हैं और नीचे को बीडीसी बोलते हैं। तो इन दोनों का जो ट्रेवल मोमेंट होता है उसीलिए हम टीडीसी से बीडीसी, बीडीसी से टीडीसी की बात करते हैं। इसका जो अ, सही आंसर है वो आंसर है सी, टीडीसी से बीडीसी। आठ, आठ नंबर क्वेश्चन, निम्न में से किसी क्रिया के हिस्से का एक निश्चित क्रम में बार बार हो होता है उसे क्या कहते हैं? उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, जो साइकिल होता है एक ही बिंदु से अगर वो बार बार, जैसे आपका एक बिंदु है, आपको मैं साइकिल समझा रहा हूँ कि एक बिंदु है, अगर एक बिंदु से गोल गोल घूम के उसी बिंदु पर आ जाए एक चक्कर लगा के, उसे हम साइकिल कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट। नौ नंबर क्वेश्चन है, वे सभी इंजन जिसमें ईंधन का दहन होता है, कंबशन होता है सिलेंडर के अंदर, उसे क्या कहते हैं? उत्तर है option number B, IC engine. जो आईसी इंजन होता है उसे हम इंटरनल कंबशन इंजन कहते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, आप जल्दी से जल्दी आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी वीडियो आपको कोई नहीं पढ़ाने वाला। पिस्टन की दिशा कंप्रेस स्ट्रोक में क्या होती है? जो पिस्टन की दिशा कंप्रेस स्ट्रोक में क्या होती है? उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, हमारे ऊपर की तरफ होता है। और ऊपर की तरफ कैसे होता है? जो बीडीसी से टीडीसी की तरफ। अगर हमारे पास पिस्टन अगर कंप्रेस करेगा तो हमारे पास क्या होगा, ये ऊपर का है बीडीसी, टीडीसी, सॉरी टीडीसी, और ये बीडीसी है। अगर वो कंप्रेस करेगा हमारा पिस्टन, जो पिस्टन है वो ऊपर की तरफ जाएगा, ऐसे ऊपर ट्रेवल करेगा, तो हमारा जो है वो बीडीसी से टीडीसी के ऊपर न जाएगा, तो हमारा जो है बीडीसी से टीडीसी के ऊपर जाएगा कंप्रेस स्ट्रोक में। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किसी कौन सी आईसी इंजन नहीं है? आपको बताना है ये ऑप्शन में से कौन सा आईसी इंजन नहीं है। ऑप्शन है डी गर्म वायु इंजन। जो गर्म वायु इंजन होता है ये आपका आईसी इंजन नहीं है, क्योंकि ये गैस इंजन जो है आईसी इंजन है, फेरो फेरोफिन ये आईसी इंजन है, एल्कोहल इंजन जो है आईसी इंजन है। बारह नंबर क्वेश्चन है, गैसों के फैलाने पर पिस्टन की दिशा कैसी होती है? उत्तर है ऑप्शन नंबर ए टीडीसी से बीडीसी की तरफ। अगर हमारे पास उदाहरण के लिए ये हमारे पास एक पिस्टन है जिसमें से ये कनेक्टिंग रॉड के साथ है, अगर हमारे पास गैस का फैलाव होता है तो जो हमारा टीडीसी है, ऊपर को हम टीडीसी बोलते हैं और नीचे को बीडीसी बोलते हैं, top dead centre bottom dead centre. तो जो हमारा टीडीसी से बीडीसी की तरफ आता है, मतलब इसमें जो भी स्पार्क होगा, ये कंबसन होगा, वो हमारा पिस्टन जो है धक्का देगा, नीचे आएगा, तो हमारा टीडीसी से बीडीसी की तरफ आता है। इसलिए हमारा जो ऑप्शन करेक्ट है वो टीडीसी से बीडीसी की तरफ है। आपको पूरी से पूरी मैं आपको कोशिश कर रहा हूँ कि पूरी से पूरी डिटेल बताने की, क्योंकि ऐसी मैंने इंजीनियरिंग कर रखी है इसलिए बता रहे हैं। दूसरे चैनल वालों पर आपने बहुत कम ही देखा होगा कि ये टॉपिक से क्वेश्चन आपको कंप्लीट पढ़ाया जाएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस कारण से टू स्ट्रोक इंजन में पोर्ट का प्रयोग किया जाता है? अगर हमारे पास टू स्ट्रोक है तो उसमें हमेशा पोर्ट जो वाल्व होते हैं उसे पोर्ट कहते हैं, उस पोर्ट को हम टू स्ट्रोक में यूज करते हैं और फोर स्ट्रोक में हम वाल्व यूज करते हैं। ये बहुत बड़ा एक डिफरेंस है, इसको भी आप नोट कर लीजिएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन, निम्न में से किस कारण से टू स्ट्रोक में पोर्ट का प्रयोग किया जाता है? उत्तर है ऑप्शन नंबर फोर ए और सी, जो हमारे पास चार्ज करने के लिए और हमारे पास ताज़ा ईंधन आने वाली गैस के निकलने के लिए। हमारे पास जो है वो पोर्ट में चार्ज करने के लिए, इंजन को चार्ज करने के लिए और हमारे पास ताज़ा ईंधन आने के लिए हम पोर्ट का उपयोग करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। आपका ऑप्शन होगा जो करेक्ट होगा तेरह का, वो होगा डी।
चौदह नंबर क्वेश्चन है, सिलेंडर में पिस्टन के अधिकतम उच्च बिंदु को क्या कहते हैं? जो हमारे पास सिलेंडर होता है उसे पिस्टन के अधिकतम उच्च बिंदु को क्या कहते हैं? उत्तर है option number A TDC. अगर हमारे पास एक, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ कि ये हमारे पास स्पार्क प्लग है और ये हमारे पास पिस्टन है, कनेक्टिंग रॉड से कनेक्ट है। तो जो हमारे पास ऊपर का भाग होता है उसे हम टीडीसी बोलते हैं, नीचे का भाग होता है उसे बी डी सी बोलते हैं, बॉटम डेड सेंटर। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि सिलेंडर में पिस्टन के अधिकतम उच्च उच्च बिंदु पर, मतलब ऊपर पर क्या होता है, तो टीडीसी होता है। आपको ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। क्योंकि मैं एक पूरे एग्जाम्पल की तरह समझा रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। आप जल्दी से जल्दी जुड़ जाए और वीडियो को बार बार देखें, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इससे 20 से 30 मार्क्स के आपके पेपर में ही नंबर में नंबर आने वाले हैं, 20 से 25 मार्क्स के। निम्न में से कौन बाह्य ईंधन एक्सटर्नल कंबशन इंजन नहीं है? आपको बताना है कि इसमें से कौन एक्सटर्नल कंबशन नहीं है ऑप्शन में से। अगर ऑप्शन आपको आता भी है तो दिए गए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। पंद्रह नंबर जो क्वेश्चन है और उसका होगा एल्कोहल इंजन। जो हमारे पास एक्सटर्नल कंबशन इंजन होता है वो एल्कोहल इंजन होता है। सोलह नंबर क्वेश्चन है, समय से पहले किस वाल्व का खुलना क्या कहलाता है? अगर हमारे पास किसी चीज़ का समय से वाल्व खुल जाए उसे हम क्या कहते हैं? उत्तर है option number A valve lid. अगर हमारे पास कोई भी कार्य जो टाइमिंग फिक्स किया गया है हमारे वाल्व में, अगर वो वाल्व ऑटोमेटिक खुलता है तो उसको हम क्या कहेंगे? वाल्व लीड। बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है दोस्तों। सत्रह नंबर क्वेश्चन, आईसी इंजन भाप इंजन की तुलना में लाभप्रद है क्यों? उत्तर है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। ओवरऑल दक्षता अधिक होता है। कहने का मतलब जो आईसी इंजन होता है उसको हम क्यों यूज करते हैं, क्या हमारी बेनिफिट है, क्या एडवांटेज है? क्योंकि हमारी जो एफिशिएंसी होती है, ओवरऑल दक्षता, हमारी जो एफिशिएंसी होती है इंजन की वो बहुत ही बेटर होती है। और जो आईसी इंजन होता है वो हमारे मोटरसाइकिल गाड़ी में या छोटे वाहन स्कूटर में, मोटरसाइकिल में, स्कूटी में उपयोग किया जाता है। ये हमारा S I S I engine और इसे स्पार्क इंजन भी कहते हैं। तो हमारी एफिशिएंसी के लिए, दक्षता के लिए, आंतरिक रूप से सरल होने के कारण ठंडी अवस्था में भी स्टार्ट हो जाता है। मतलब कि ये हमारा जो है आईसी इंजन है, ये ठंडे समय में भी हमारा इंजन आसानी से स्टार्ट हो जाता है और यह अधिक समय तक चलता है, मतलब ज़्यादा कंपेक्टेबल रहता है और अधिक समय तक चलता है। इसीलिए इसका ऑप्शन जो है डी करेक्ट है। आईसी इंजन जो है किसके लिए इसका एडवांटेज क्या थे, ये तीन थे और इससे आप रट ले चाहे तो स्क्रीन शॉट के भी रख लेके रख सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अठारह नंबर क्वेश्चन, निम्न में से डीजल इंजन का कंप्रेसर कंप्रेसर प्रेशर होता है? क्योंकि जो Deisel Engine होता है उसका कितना सीआई इंजन का कितना कंप्रेशन रेशियो होता है? उत्तर है अठारह नंबर ऑप्शन नंबर ए, 350 से लेकर 550 पाउंड प्रति वर्ग इंच। बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से किस ताप पर डीजल ऑयल जलता है? अगर हमारे पास ये वीडियो तो बहुत इंफॉर्मेशन है, आपकी नॉलेज को इम्प्रूव करेगी और आपके पेपर को क्वालिफाई कराएगी एनसीएल में। क्योंकि जो टेक्निकल वाला पार्ट है डीजल और Petrol Engine, अगर इसको आप अच्छे से तैयारी कर लिया तो आप पेपर में नहीं छट सकते, क्योंकि जीके सभी पढ़ के जाएंगे, ट्रैफिक रूल्स, करंट अफेयर्स सभी पढ़ के जाएंगे, मैथ सभी पढ़ के जाएंगे। क्योंकि जो डीजल और Petrol Engine से क्वेश्चन है ये कम ही बच्चे लिमिटेड ही पढ़ पाएंगे, क्योंकि ये चीज़ बहुत ही क्रिटिकल चीज़ है पेपर के लिए। उन्नीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से किस तापमान पर डीजल ऑयल जलता है? उत्तर है ऑप्शन नंबर उन्नीस, उन्नीस का ए है, 300 से लेके साढ़े तीन सौ डिग्री तक हमारा जो है ऑयल उसका टेम्परेचर जलता है, कंबसन होता है। बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। और ये हम जो है कंप्रेशन रेशियो में जो कंप्रेशन हमारा स्टॉक होता है उससे हम 300 से लेकर साढ़े तीन सौ तक उसमें हम मेंटेन करते हैं, बढ़ाते हैं। Deisel Engine में कंप्रेशन के बाद कंबसन, कंबसन चैम्बर का ताप निम्न में से क्या होता है? क्योंकि मैंने इंजीनियरिंग कर रखी है इसलिए मुझे हिंदी पढ़ने में थोड़ी तकलीफ़ होती है, आप मैनेज ज़रूर करें। तो 20 नंबर का जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, 600 से लेकर 800 सेंटीग्रेड, 600 से लेकर 800 सेंटीग्रेड तक Deisel Engine में कंप्रेस के बाद ये चैम्बर में प्रयोग किया जाता है। इसका जो टेम्परेचर होता है, ताप होता है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन, Petrol Engine में ईंधन इस, इसके द्वारा प्रज्वलित किया जाता है। उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, स्पार्क। जो स्पार्क होता है Petrol Engine में ईंधन का प्रयोग किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बाईस नंबर है, Deisel Engine में ईंधन का दहन इसके द्वारा इग्नाइट किया जाता है। किसके द्वारा इग्नाइट किया जाता है? तो हमारा ऑप्शन है चार, जिसमें से आंसर सही है आपका सी, दहन के लिए संपीड़ित वायु के उच्च ताप तापमान से। जो हमारा दहन होता है, कंबसन होता है, उसे हम उच्च ताप पर अगर करेंगे तो हमारी इफिशियंसी अच्छा से अच्छा फ्यूल बर्न होगा और हमारा इफिशियंट जो है इंजन वर्क करेगा। इसीलिए ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। तेईस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी Deisel Engine और Petrol Engine का अंतर है?
जो Deisel Engine और Petrol Engine, ये अगली वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। आप एसआई और सीआई इंजन के बारे में कंप्लीट, अगर आप नए हैं जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे आप वीडियो मिस न करें, आपको नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में ज़रूर से ज़रूर मिल जाए। तेईस नंबर जो क्वेश्चन, निम्न में से कौन से Deisel Engine और Petrol Engine अंतर है? उत्तर है ऑप्शन नंबर जो है बी, ईंधन जलने में। जो हमारे ईंधन जलने में अलग-अलग प्रकार के होते हैं, वो एसआई और सीआई इंजन बताता है कि किस प्रकार से हमें ईंधन जलाना है और कौन सा जलने में इफिशियंट है। जो एसआई इंजन होता है वो हमारा छोटी लेट मतलब हैवी व्हीकल में नहीं यूज होता है। मोटरसाइकिल हो गया, स्कूटर हो गया, स्कूटी हो गया, इस टाइप का यूज होता है। जो सीआई इंजन होता है, कंबसन इंजन, वो हम फोर चक्के गाड़ी में, हैवी चक्का ट्रांसपोर्ट वाली व्हीकल, लॉजिस्टिक गाड़ियाँ, ट्रक, वल्कर, इस टाइप के यूज हम करते हैं सीआई इंजन में, कंबसन इंजन में। हम कंबसन इंजन को इन्फॉर्मेशन आपको दूसरी वीडियो में डिटेल से लाएंगे। आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं जल्दी से जल्दी जुड़ जाए, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन आपको हर एक वीडियो में मिलती रहेगी। दो स्ट्रोक इंजन में एक क्रिया चक्र पूरा होता है, उसे क्या कहते हैं? अगर दो स्ट्रोक हमारे पास इंजन है तो उस चक्र क्रिया अगर पूरा करता है तो क्या कहते हैं? उत्तर है ऑप्शन नंबर जो है बी, पिस्टन के दो स्ट्रोक तथा इसके जो है पिस्टन के दोनों स्ट्रोक, दो स्ट्रोक होते हैं, पिस्टन के दो स्ट्रोक होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। तेईस नंबर जो क्वेश्चन है वो आपको रिपीटेड मैं बता दे रहा हूँ अच्छे से कि इसका आंसर होगा ईंधन के जलने में निम्न में से कौन सी Deisel Engine और Petrol Engine का अंतर होता है? तो वो होता है Deisel Engine ईंधन जलने में, आपका फ्यूल बर्न होने में। आपको तेईस नंबर क्वेश्चन है, दो स्ट्रोक इंजन में एक क्रिया चक्र पूरा होता है, उसे क्या कहते हैं? उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, पिस्टन के दो स्ट्रोक तथा किक के एक स्ट्रोक। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। पिस्टन के दो स्ट्रोक अथवा किक के एक स्ट्रोक, ये होता है दो स्ट्रोक में जो चक्र का प्रक्रिया होता है, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आपको पूछेंगे एनसीएल में। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, इनलेट वाल्व निम्न में से कहाँ पर खुला रहता है? जो इनलेट वाल्व होता है वो कहाँ खुला रहता है? उत्तर है ऑप्शन नंबर ए आपका हुआ सी, टीडीसी। जो टीडीसी रहता है आपके एग्जाम्पल के लिए कि आपका वाल्व है, ये दोनों वाल्व हैं, ओपन वाल्व, क्लोज वाल्व, ये स्पार्क प्लग है, ये हमारे पास पिस्टन है। जो पिस्टन है वो क्वेश्चन में पूछा गया है कि इनलेट वाल्व निम्न में से कब खुलता है। अगर हमारे पास जो टीडीसी है, टीडीसी के पास में ही इनलेट वाल्व हमारा ओपन होता है। अगर वो टीडीसी से बीडीसी की तरफ आएगा और बीच में वैक्यूम क्रिएट होगा तो ये वाल्व ओपन हो जाएगा और फ्यूल एयर का मिक्सचर जो है इनलेट वाल्व में प्रवेश करेगा। इसलिए जो हमारा ऑप्शन है ये सी है, टीडीसी पर।
बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से किस वाल्व का प्रयोग मिश्रण को अंदर लाने में किया जाता है? उत्तर है option number A, inlet valve. अगर हमारे पास इनलेट वाल्व है वही से हम एयर फ्यूल का मिक्सचर जो है इनलेट कराते हैं इनलेट वाल्व में। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, पिस्टन का व्यास सिलेंडर के व्यास से अधिक होता है कि कम होता है, ये आपको बताना है। पिस्टन का व्यास सिलेंडर के व्यास से अधिक होता है कि कम होता है? उत्तर है ऑप्शन नंबर जो है बी होता है, कम होता है, कम होता है। क्यों? क्योंकि जो हमारा पिस्टन होता है ये सिलेंडर के अंदर रहता है। तो आप देख सकते हैं क्योंकि ये जो सिलेंडर है, सिलेंडर के पिस्टन तो अंदर है, इसलिए ना वो हमारा छोटा है तो कम होता है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, चार स्ट्रोक इंजन में एक क्रिया चक्र पूरी होती है उसे क्या कहते हैं? चार स्ट्रोक इंजन में अगर एक क्रिया पूरी होती है तो उसे क्या कहते हैं? उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, पिस्टन के चार स्ट्रोक तथा किक के दो स्ट्रोक। ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। पिस्टन के चार स्ट्रोक तथा किक के दो स्ट्रोक। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट भी हर एक क्वेश्चन का ले सकते हैं या क्वेश्चन को बार बार देख सकते हैं, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, ऐसे ही आएंगे एग्जाम में आपको। उनतीस नंबर क्वेश्चन है कि, कि किस इंजन में फ्यूल का दहन सिलेंडर के अंदर होता है? उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, बाह्य दहन इंजन। जो बाह्य दहन इंजन होता है वो आपका अंदर ही फ्यूल क्या होता है, बर्न होता है। तीस नंबर क्वेश्चन है, किस इंजन में सिंगल एक्टिंग तथा डबल एक्टिंग दोनों होते हैं? उत्तर है ऑप्शन नंबर जो बी है, बाह्य दहन इंजन। अगर वीडियो हमारी थोड़ी सी पसंद आए तो आप चैनल के साथ नए हैं ज़रूर से ज़रूर जुड़ जाएं, क्योंकि NCL 2020 रिक्रूटमेंट जो HEMM operator है वो Petrol Engine और डीजल इंजन से रिलेटेड आपको पार्ट बाय पार्ट वीडियो सारी इन्फॉर्मेशन मैं लगभग लगभग ढाई सौ क्वेश्चन का सीरीज लेके आया हूँ, जिसमें से भाई पहला पार्ट था ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था तीस मार्क्स का। अगर अगला वीडियो देखना चाहते हैं दिए गए डिस्क्रिप्शन में लिंक जरूर चेक करें, और वीडियो का और भी पार्ट देखने के लिए general science, current affairs, traffic rules, सामान्य ज्ञान, तो आप दिए गए चैनल के प्ले स्टोर में विजिट करें, वहां पर सारी वीडियो डली हुई हैं। आप NCL की तैयारी में पूर्णतः पास हो सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।